उनकी खूबसूरती की दुनिया दीवानी है, लेकिन असल जिंदगी में वो फाइटर बनकर सामने आई। वो cinema के उन हसीनाओं में शुमार है जो कैंसर जैसी बीमारी को मात दे चुकी है। क्या आप जानते हैं कि करियर में भी मनीषा ने फाइटर बनकर अपना मुकाम हासिल किया था? दरअसल शुरुआती दौर में उन्हें रिजेक्शंस का सामना करना पड़ा था। मनीषा के bollywood की करियर की शुरुआत सुभाष घई की फिल्म सौदागर से हुई थी। इस फिल्म ने उन्हें शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचा दिया, लेकिन उनकी जिंदगी में एक दौर ऐसा भी आया जब ऑडिशन के दौरान उन्हें बेहद खराब एक्ट्रेस कहा गया। इससे मनीषा के दिल को तगड़ी ठेस लगी थी। बता दें कि विधु विनोद चोपड़ा ने उन पर यह कमेंट किया था। तब मनीषा ने एक दिन का समय मांगा और पूरी रात प्रैक्टिस करती रही। अगले दिन मनीषा ने दोबारा ऑडिशन दिया तो विधु विनोद चोपड़ा हैरान रह गए। उनके मुंह से बस इतना ही निकला कि मनीषा कल आप जीरो थी पर आज आप हीरो है। बस इसके बाद मनीषा को 1942 अ लव स्टोरी मिल गई। ये किस्सा मनीषा ने अपनी किताब Healed how cancer gave me a new life में बयां किया है। बता दें कि करियर की शुरुआत में मिले स्टारडम के बाद मनीषा के कई फिल्में फ्लॉप रही, जिसकी वजह से वो स्ट्रेस में आ गई। इसके चलते मनीषा को ड्रग्स और शराब की लत लग गई, जिसका असर उनके करियर पर भी दिखाई देने लगा। हालात उस वक्त ज्यादा बिगड़े जब उन्हें कैंसर होने का पता लगा। हालांकि मनीषा ने हार नहीं मानी और कैंसर को भी मात दी।